Hello all, my name is Krish Naik and welcome to my YouTube channel. So guys, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डेटा साइंस इंटरव्यू प्रिपरेशन के बारे में। और प्लीज़ मेक श्योर करिएगा पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, मैं क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत सारे मटेरियल्स आप लोगों को शेयर करने वाला हूँ। और ये जो मटेरियल्स हैं इसमें डेटा साइंस इंटरव्यू के क्वेश्चंस और आंसर्स आपको मिल जाएंगे। और जितना आपको यहाँ पे कंटेंट मिल रहा है ना, ये थर्टी डेज का पूरा का पूरा डेटा साइंस इंटरव्यू प्रिपरेशन का मैं रोड मैप बता दूंगा आपको। डे बाय डे एक एक फाइल इसको सॉल्व करना है। डे बाय डे प्रॉबेबली एक फाइल में बीस क्वेश्चन है, अगर आप एक घंटा भी दे देंगे सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। और हमेशा याद रखिए, डेटा साइंस जब भी कोई इंटरव्यू देने जाते हैं वहाँ पे यूजुअली थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल का कॉम्बिनेशन भी होता है। बट अब तक जित-, जितना भी मैं देखा हूँ थ्योरी ज़्यादा पूछा गया है, आपको यूज केस के बारे में ज़्यादा पूछा गया है कि आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो प्लीज़ मेक श्योर करिएगा ये वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं यहाँ पे मेरा स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। तो ये रहा पूरा का पूरा डेटा साइंस इंटरव्यू प्रिपरेशन का थर्टी डेज फ्रॉम iNeuron. तो ये वाले मटेरियल्स इतने बेहतरीन हैं, इतने सारे लोगों ने यूज़ किया है जिनको data science interview, data engineering interview भी क्लियर कर लिए हैं, डेटा एनालिस्ट इंटरव्यू भी क्लियर कर लिए हैं। तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। यहाँ पे जितने भी फाइल्स दिख रहे हैं ना, ये डे बाय डे सब कुछ है, ठीक है। तो day one, day two, day three, day four. जैसे अगर मैं ये फाइल को क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये डे ट्वेंटी सेवन है, ठीक है। ऐसे ही मैं दूसरे फाइल्स यहाँ पे क्लिक कर सकता हूँ, क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को दिखता है डे थ्री है। तो यूजुअली ये पूरा का पूरा नाम नहीं दिख रहा है, बट अगर आप यहाँ से क्लोन या डाउनलोड जिप कर लेंगे तो आपको पूरा का पूरा इंटरव्यूज दिखेगा। तो चलिए अभी मैं यहाँ आपको थर्ड डे के बारे में बताता हूँ क्या क्या चीज़ है। जैसे यहाँ पे जो रहता है, राइट, यहाँ पे आप देखिए हर एक पेज समवेयर अराउंड एटीन पेजेस होते हैं, उतने सारे बहुत सारे इंटरव्यू क्वेश्चंस होते हैं ट्वेंटी टू थर्टी। आपको को-, करना क्या है कि डेली एटलीस्ट एक घंटा इसमें डिवोट करना है और सारा का सारा इंटरव्यू क्वेश्चन सॉल्व करना है। जैसे यहाँ पे आप एग्जांपल देख सकते हैं, how do you treat hetero, uh, heteroscedasticity in regression, तो यहाँ पे उसका आंसर है पूरा का पूरा, कैसे कैटेगराइज है, कैसे उसको फिक्स करते हैं, वो सारा चीज़। ये मटेरियल्स हम लोगों को काफ़ी टाइम लगा है iNeuron में इसको बनाने के लिए गाइस। प्लीज़ मेक श्योर करिएगा आप ये मटेरियल्स को भी कंज्यूम करिएगा और दूसरे को भी, अ, शेयर करिएगा, क्योंकि ये सारे मटेरियल से आप बहुत सारे क्वेश्चंस ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। जैसे what is multicollinearity and how do you treat it, है ना, करेक्टिंग मल्टीकोलिनियरिटी। और यहाँ पे देख सकते हैं what is market basket analysis, what is association analysis, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं के नियरेस्ट नेबर के बारे में और बहुत सारे चीज़। तो ये वाला आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये भी देखिए हम लोगों ने कैसे यूक्लिडियन, मैनहट्टन, मिनोस्की, मिनकोस्की, ये सारे चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया हुआ है। पाइपलाइन क्या होता है और यहाँ पे आप कोड कैसे लिख सकते हैं, वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया हुआ है। जैसे ये प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस है।
ऐसे ही आप जैसे जैसे जाते जाएंगे इतने इतने इंटरव्यू आपको डेली कंप्लीट करना है। और ट्रस्ट मी गाइज, अगर आप इतना इंटरव्यू क्लियर कर देते हैं, इतना क्वेश्चंस आप क्लियर कर देते हैं, तो आप इजीली क्रैक कर पाइएगा ये। और ये जो मटेरियल्स है ना ये गाइज, ये सारे डेटा साइंटिस्ट जो काम करते हैं रियल वर्ल्ड इंडस्ट्री में हमारे कंपनी में, वो लोगों ने बनाया है बहुत ही अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स में। देखिए ये टाइप टू एरर क्या होता है, considering an H I V example which error do you think is more acceptable. तो ये सारे कंक्लूजन्स कैसे लाना है वो भी आपको यहाँ पे बताया हुआ है। आपको कुछ नहीं करना है, पढ़ना है, बस पढ़ते जाना है, मटेरियल्स को देखना है और डेली बस एक घंटा डिवोट करना है, ठीक है। तो ऐसे ही बहुत सारे फाइल्स हैं इधर, आप दूसरे दूसरे जैसे आप day three, day four, day five complete करते हैं तो आप दूसरे दूसरे मटेरियल्स को देखते जाइएगा और उसके बारे में पढ़ते जाइएगा। अब जो रिकॉर्ड है हम लोग ने iNeuron में ये सारे मटेरियल शेयर करने के बाद किया है, ये हम लोग अब ओपन सोर्स बना रहे हैं, इसको सब लोग यूज़ कर सकते हैं। पहले भी इसको ओपन सोर्स बनाया हुआ है सो that लोग ईजिली जहाँ भी पैसे डाल के प्रॉब्लम पड़े हैं उनको फिर भी डेटा साइंस जॉब क्रैक करने में डिफिकल्ट हो रहा है, उनको वो डिफ़िकल्टी नहीं होना चाहिए। और ये सबसे अच्छा मटेरियल इस बात, ये गिटहब मटेरियल्स जो भी हम लोग ने डेटा साइंस इंटरव्यू क्वेश्चन के बारे में बनाया हुआ है, इसमें आपका इंक्लूड होता है stats, machine learning, deep learning, computer vision, NLP, ठीक है, और रीइंफोर्समेंट लर्निंग भी। तो सारे के सारे चीज़ हम लोग ने इसमें कवर कर दिया है। तो आप बस इसकी अच्छी तरीके से तैयारी करिएगा, क्योंकि ये जो डेटा साइंस इंटरव्यू प्रिपरेशन है बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं मटेरियल्स को देख के। बस उन्होंने डेली, अगर समझ लीजिए आपका टारगेट है छः दिन में अटेंड करना, थर्टी डेज़ का डेटा साइंस इंटरव्यू, आपको दिन में पाँच फाइल भी कर देंगे तो आप छः दिन में इजीली इसको कवर कर पाएंगे, राइट। तो उस तरीके से आप अपना तैयारी करिए और आ, आप यहाँ पे जाके स्टार कर सकते हैं, फोर्क कर सकते हैं। देखिए बहुत सारे लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, बहुत ही एक अमेजिंग चीज़ है। तो डेफिनेटली आप ये सारा चीज़ यूज़ करिए और मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। और बताइएगा प्लेसमेंट, जो भी प्लेसमेंट्स हुआ है ना, बहुत सारे बच्चे लोगों का हुआ है, वो लोग बहुत ही ईजिली क्रैक कर चुके हैं और उसका उनका फीडबैक इस इंटरव्यू प्रिपरेशन मटेरियल्स पे बहुत ही अच्छा है। तो ये जो मटेरियल्स बना है काफ़ी काफ़ी मेहनत लगा हुआ है ये सारा मटेरियल्स बनाने में। और अगर आप चाहते हैं, ठीक है, मैं भी कुछ अपने यूट्यूब चैनल में थर्टी डेज़ का यही सारे इंटरव्यूज़ डिस्कशन करूं, ठीक है, तो आप मेरे को बताइएगा, ठीक है। और अगर उसको पूरा करना है तो आप डेफिनेटली थाउजेंड लाइक्स कर दीजिएगा इस वीडियो में, ठीक है। आ, तो उसके हिसाब से आप मेरे को बताइएगा। मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में। This was it from my side. I will see you in the next video. Have a great day. Thank you one all. Bye bye.